यह है यथार्थ ग्रूप का उफर लेटर कंस्ट्रक्सी भी कंपनी का इन लोग ने कुछ भी लिखा नहीं है कि का अभी एड दीखे न वापिस इंस्टाग्राम या फिर पेस्बूप पे तो सीधा वापिस कमेंट में लिखना किये हाई मैं प्रतमेश आप सभी का स्वगत करता हूं मेरे एक नए वीडियो में और आज हम बात करने वाल है यथार्थ ग्रूप जो कि कई सारे दिनों से मेरे कमेंट सेक्षन में आ रहा था यथार्थ ग्रूप यथार्थ ग्रूप और साथी में मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज आ रहते हैं इसके बारे में तो फाइनली एक ऐसा प्रूफ मिला है मुझे जिसके वैसे हम हंड्रेट पर्शेंट बोल सकते कि यह फेक एजनसी है और यह स्कैमर्स है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इनके ओफर लेटर के लिगों अब स्कैम आपको बचना अब यह भी शेर करूंगा अब नय वानबी से अफेरर हो तो मेरे चैनल को चेक आउट करना मेरे पिछले टाइम बेभी मैंने कई सारे वीडियोज बनाए थे किस कैम से अब कैसे बच सकते हैं आपको जीनियोन एजन्सी कहां पर मिल सकते हैं सारी चैनल पर है तो जाके देखो अपलाई करो जोब के लिए क्यों सारे ऐसे यहां वहां जाक किया इनके नाम से तो काफी सारे अड़्स है और नीचे कमेंड उन्होंने काफी सारे लोगों को चूना लगा है सच में बोलता हूं कमेंट में तो एकने मेरे YouTube वाली कमेंट है उसमें तो एकने हैं मेंचन घ्या उसको 38600 का इन्होंने चूना लगा है और अभी पता नहीं इ क्या बित्ती होगी मतलब लिटरली किसी का हाड अन्द मनी होता है कि यह लोग ऐसे कैसे स्कैम के अंदर फज जाते हैं अभी उसे दोस्ती बोलेंगे जिनका नाम है उन्होंने मुझे उनका ओफर लेटर बताया कि उनको भी महां से मिला था एजनसी दें उनने अपलाई किया उनको पहिचानना था कि वेदर इट इस फेक जॉब और रियल जॉब क्योंकि इनकी जो पोजिशन थी वह काफी अलग थी जिस पोजिशन के लिए अपलाई किया था तो मैंने वह चेक किया और मेरे आके फटी की फटी रहे गए यह क्या चीज है क्रूस का एक्सपेरेंस र ओफर लेटर है वह भी बता हूंगा लेकिन मैं वह प्रोसेस बताता हूं कि इन्होंने कैसे स्कैम किया है सारे लोगों को तो इन्होंने फेस्बूक इंस्टाग्राम के अपने चलाए फिर सब लोग इनके साइट पे गए वहां पे इन लोग ने डिटेल्स भरे अपने और फिर वहां से इनको कॉल आया और हरेक का इंटर्व्यूऻ करवाया और इनको बोला कि मेडिकल करवा लेन आप और यां पे किसी भी कुरूशिप कर नाम मेंचन नहीं किया यहां फिर कमपनी काुरूश कंपनी का नाम मेंचन किया सिप लघाता इनोगों कर्यार इन लोग ने मतलब यह फेक मेडिकल ही था एक प्रकार का जैसे इनका मेडिकल सब्मिट हुआ बाकी लोग गए ऑफिस में इनके वहले हमार तो मेडिकल क्लियर हुआ है तो अभी इन्होंने और पैसा मांगना शुरू किया कि और पैसा दो नेक्स प्रोसेस के लिए तयार हो जाओ जो कि ऐस नहीं होता, जो रियल एज़नसी हो कभी भी ऐसा नहीं करती homeowners प्रैक्लि स्पिकिंग में जिसवे सारे यह फ्री में मुंबाय में कई सारे एज़नसीए कि ऐसे फ्री वाले जाप ही offer करती है सिर्फ स्थ Спτι्सीर मेडिकल का खरचा ही आपका हो तो मैंने मेरे पिछले प्लीज डू चेक आउट अगर आपने नहीं किया रहेगा स्टी से रब्ली कहां से करें कैसे करना है मैं और एक नया वीडियो भी बनाने वालों एजन्सिस के उपर मुंबई में जितने भी सारे एजन्सिस हैं कि आप गुटलाइं जितनी भी नहीं मेरे से जितनी प् façon सीबलब ओगी उतनी इसकिआ आपको दिखांगा इस व्लोग ठ्रू आपको दीखांगा वहां पे जाके थोड़ा सा जो मैंने बोला ने मेरी वर में जो उन्होंने और शेयर किया तब मैं आपको बताऊंगा कि ऊफर किस तरह से ऑफर जूटा झूटा था और य disput writers जूह अब बच सकते हो किस तरह से चाटल सेमरी तो अभी लेटर मैं आपको बता दूंगा तो इन्होंने मुझसे कंफरमिशन के लिए ही मांगा था कि कहां से अपलाई कर रहे हो क्योंकि उनको पता ही था उनको थोड़ा बहुत आया था तो इनके दोस्त ने अपलाई किया था वह फस गए लेकिन यह बज गए तो इनको शूर करवान बढ़ेंगे और बाद में एक बार प्रोसेस कंप्लीड हो जाएगी तो इनको शिप पर भेजेंगे जो भी जॉब रहते हैं इसे बिल्कुल नहीं करते तो मैंने इनको पूछा विदा कि क्यों रख रहें उनको पेरोल पर जब भी कोई कैंडिडिट सिलेक्ट होता है तो ड इन्होंने चैट शेयर किये थे तो किसी ने अल्रडी इदर एक्सपोस किया आए और यहां पे कमेंड भी है अपर ना यह है ओफर लेटर फैसिलिटी मैनेजमेंट अगर यह है तो इन्होंने यहां पर क्रूज लाइन पर क्यों हाइर किया है इनको यहां पर देखो यह था ग्रूप नाम लिखा है HR मैनेजमेंट जबकि इन्होंने उस पोजिशन के लिए अपलाई नहीं किया था वह पोजिशन यहां पर देखे रखा है मतली सेलरी बेदे को किस तरह से लिए कुछ ब्रेकडाउन वगरे कुछ किया नहीं जैसे तो ऐसे लिखते है वैसे रिगूर करेगा क्योंकि यहां पर 9 और लिखा और 6 डेस पर वीक क्रूज लाइन पर कॉन चुट्टी देते हैं मैं खुद 4 साल काम किया हूँ चार कॉंट्रक्ट किया हूँ एक भी दिन चुट्टी मिले नहीं मुझे सातों के सातों दिन काम रहते हैं वहां पर दे हैं उनका तो जैसे कि यहां पर मैंने पकड़ लिया था 6 डेस पर वीक कुछ कमेंट्स भी आयते मुझे मेरे पिछले कुछ वीडियोस पर और कहीं सारे है मैं देखते जा रहा हूँ पढ़ता हूं मैं उन कमेंट्स को यहां पर देखो 38,600 रुपाय पे किये किसे नहीं यहां पर इन दोमें पहले यहां पर लिखके तो रखा है क्रूज सर्विसज्जिश जो की है नहीं ॊ यहां पर उनके वेबसैट पर लिखा भी था कि यह अ explains q conston company का पूरा लिखा है कि फैसिलिटी मेनेजमेंट सर्विसेस कंस्रक्शन और यहां पर किदर एक इक्स्ट्रा में लोग लिखा है क्रूज शिप तो अगर हम यहां से जाए कि यहां पर देखो किसी भी कंपणी का इन लोग ने कुछ भी लिखा नहीं कि कार्नीवल ब्रांड है आरचफ्यल ब्रैंड है कुस हिधर लिखा कि नहीं लोग में तो देखो देशन थे इसे होता है website में भी scam तो अगर आप भी कर अपलाई कर रहे हो तो प्लीज पहले चेक करना कि यह कौन से ब्रैंड से अवेलेबल जो कि आप हायर कर रहे हो तो यहां पर वेबसाइट पर लिखा ही नहीं है अतलब कि इतना बड़ा इंस्ट्राग्राम या फिर फेस्बुक पर तो सीधा वहां पर कमेंट में लिखना कि यह स्कैमर है और इनकी आप पर जॉब अपलाए मत करना ताकि आप आगे वाले आगे जो भी फसने वाले होंगे उनको बचा पुझ्ञ का काम मिलेगा आपको भी मैं मिलता हूँ नेक्स वीडियो में जल्दी में जैसे मैं ने इस वीडियो में बोला मैं आपको लेखे जाँगा हर एक इंस्ट्रूट में वहाँ पे बताऊंगा कि कहा कहा पह है और साथी में अभी नेक्स वीडियो आने वाला है फेक जॉप वरसेस रीयल जॉप किस तरह से आप पहिचाहन सकते हो step by step में सारी चीज़े आपको बताऊंगा इस वीडियो में till then bye take care